तो लोन लेने के लिए यहां पे जो है कम्पूर्टर कर समने आज बुका हूं मैं आपको एंड में वता दूंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हो इसको तो यहां पे मैं आप इसी पे दिखा रहा हूं उसके बाद जो है मैं आपको मोबाइल से एंड में जो है आ सबसे पहले तो आप मेरा अकाउंट बैलेंस देख लो तो एकाउंट बैलेंस यहां पर शो कर रहा है देख सकते हो 56,548.10 तो यह जो है अभी मेरा अकाउंट बैलेंस है और लोन लेने के बाद इंस्टंटली यह बढ़ जाएगा वह भी मैं आपको दिखाऊंगा गाईस अपने इंडरेंट बैंकिंग पर लॉग इन हो जुगा हो और लॉग इन होने के बाद जो है यहां पर मेरे को कहीं नहीं जाना है मेरे को लोन का ओफर मिला है बहुत सारे ओफर मिला है आपको भी मि तो यहां से आप आराम से कोई भी लोन अपलाय कर सकते हो तो मेरे को जो है ना मेरे को ओफर मिला है लोन का तो मैं यहां से नहीं ओफर वाले सेक्शन में से करूंगा ओफर यहां पर देख सकते हो तो ओफर वाले सेक्शन में मैं चला जाओंगा और यहां पर देखो नीचे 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 बहुत सारे offers मेरे को मिल रहे हैं यहां देख सकते हो सामर सामर ट्रीट्स पर यहां पे अवेलेबल है personal loan for eight for your needs तो यहां पर जो है मेरे को मिल रहे हैं यहां आप चैक आउट करो देखो देखो यहां क्या लिखा हुआ है लोन अमाउंट 8.75 लाक मतलब एप्रोक्स 9 लाक का लोन मेरे को मिल रहा है और डिस्वार्सल इन 10 सेकंड दस सेकंड मेरे को जो है मिल जाएगा यह माई होगा कितना 2100 कितना यहां पर शो कर रहा है तो कोई बात नहीं हम यहां पर डिटल चे का ओफिशियल लोन पेज तो यहां देख सकते हो यहां पर जैसा है यहां ऊपर देखो गाई आट लग 75,000 मेरे को मिल रहे हैं लोन और यह मैं होगा 28,000 अगर मैं लेता हूं और देखो इंट्रेस रेट बहुत ज्यादा कम है 10.99 इंट्रेस्ट रेट है और जो आराम से चेक आउट कर सकते हो कि ऐसा नहीं है बाउंड नहीं है कि 8,75,000 आपको लेना है यह तीन सालों में पूरा करने के लिए बोल रहा है तो यहां पर यह माई जो है मंतली बहुत जादा बढ़ जाएगा तो हम तीन साल के लिए लेंगे लेकिन इसना अमाउंट नहीं अब चीनले कम लेंगे यहां पर मैं आपको एक लगाख लेकर दिखाऊंगा गाई तो यहां पर जो है आपको कोछ नहीं करना है कमि अब 10.99 दिखा रहा है और जो प्रोसेसिंग भी है वह 2369 और 10 रुपए जो है आपका स्टाम ड्यूटी और आपका यह माई दिखा रहा है तो यह सारा कुछ जो है अभी चेंजेस मैं कर दूंगा यहां पर देखो उपर जो है लोन अमाउंट और टेनर शो कर रहा है तो लोन अमाउंट को मैं यहां से चेंज करूंगा देखो 1,75,000 अभी जो है मैं ले रहा हूं तो मेरे को जो यह माई पड़ेगा वो 5,700 बड़ेगा और लेकिन गाइस यह जो प्रोसेसिंग फी है ना यह पूरा कांस्टांट है इतना ही रहेगा तो इसको अगर मैं और भी कम करता हू अगर इसको मैं और भी कम करता हूं देखो एक 1,40,1,30,1,20 तो 3,900 करके मेरे को मंतली देना पड़ेगा 1,15, 1,10, 3,600 करके देना पड़ेगा, 1,05, अगर मैं 1,05, लेता हूँ न तो मेरे को जो है अभी मैं 1,05,000 में लोन लेकि दिखाऊंगा और टेनर हमारा 36 महीना रहेगा मतलब तीन साल रहेगा और जो मेरा EMI होगा ना वो 3437 रुपीस मतलब फास्ट EMI साथ तारिक को जुलाई साथ तारिक को कटेगा तो आप आराम से जो है यहां से अभी हम अपलाई कर सकते हैं और इन नीचे देखो मतलब मेरे को मिलेगा एक लाग 2631 मतलब तेई सो 69 रुपए जो है कटेगाड 2359 कट जाएगा प्रोसेसिंग यहां से जो है अभी जो है मैंने सारा कुछ यहां आप टैनर को भी कम कर सकते हो टैनर को अगर आप कम करते हो ना तो आपका जो है यह माई बढ़ जाया तो मैं टैनर सेम 36 महीना रहने देता हूं और सीधा यहां से जो है हम कंटिन्यू कर देंगे और कंटिन्यू करने के बाद कुछ प्रोसेस बगेरा है तो वह सारा कुछ हमें कर लेना है आर्यू इंटरेस्टेटर इन इंस्टोरिंग यह और लोन तो साट रुपए में जो है यह माई साट रुपए है तो आप अपना डोन का जो है इंशोरेंस कराना चाहते हो कि नहीं ऐसा पूछ रहा है तो मेरे को नहीं चाहिए को में नो कर दूँगा तो नो करने के बाद जो है यहां देखो प्रोटेक्ट और फैमिली मेंबर को प्रोटेक्शन भाइव आपको इंशॉरेंस मिल रहा है तो आर इधो इंटरेस्टेड वता रहा है तो यह विम्हें नहीं हूं क्युक्ति मेरे जो है पहले से बहुत जादा इ देखो गाइज यह सारा important है अगर आप यहां पर yes करते हो ना तो हर महीने आप आपका जो है साथ रुपे करके कटेंगे यह सारा कुछ आपको ध्यान देना है apply करते बाद तो यहां पर जो है no कर दिया और continue कर दिया मैं गलती यहां पर हो जाता है आपके और जो है आपके महीन यहां पर जो है agree पर declaration पर agree पर क्लिक करना पड़ेगा आपको तो इसके लिए जो है यहां पर I agree to and accept तो उस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद नीचे नीचे आपको सारा कुछ पढ़ लेना है यह जो है I confirm that I am not a director at any bank तो जो बैंक का director है उनको यह जो है नहीं मि अग्री पर क्लिक कर दिया अब जो है यहां पर देख सकते हो टिक मार्क आ गया है अगर आप इस पर क्लिक नहीं करोगे I agree to and accept पर क्लिक नहीं करोगे तो यह जो है टिक नहीं होगा वहां पर जाके यस करना है तब ही जाकि यह टिक आएगा यहां पर अब जो है रहे consent to call for marketing or promotional offers तो आप जो एं मार्केटिंग एक्जीग्यूटिव आपको फून करेंगे और advertisement के बारे में आपको पूछेंगे promotion के बारे में आपको promotional offers के बारे में आपको बताएंगे तो उसकी लिए आपको call चाहिए की नहीं चाहिए तो मेरे को हाँ चलेगा ओके पर क्लिक कर देता हूं और नीचे जो लिखा हुआ है यहां पर दिख सकते हो बी एन ये डी यू फोर तो उसको आपको टाइक कर देने हैं भी सब्मिट करना है गाइस तो अल्मोस्ट डन है तो यहां पर जो है अभी देखो टांस और पढ़ना है गाइस यह पढ़ने में मतलब बहुत टाइम लग जाएगा तो यहां पर मैं इसको स्कीप कर रहा हूं तो यहां पर डीटल शो करेगा लोन नंबर जो है लोन अकाउंट नंबर आपको शो करा देगा रेट आप इंट्रेस्ट जो है 10.99% पर एनम है और यह माइ 4.14 को यह इंड हो जाएगा कुछ मैंने देख लिया यहां पर आप जो है यहां सारा कुछ आपको चेक कर लेना है उसके बाद मोबाइल पर एक oड़ी बी आएगा आप ने जिस भी मोबाईल नंबर रेजिस्टर किया हुआ है उस पे आपको एक OTP आएगा तो वो OTP जो है आपको यहाँ पे इंटर कर देने हैं तो OTP मैं डाल देता हूँ तो है OTP डाल दिया Submit पे हमें क्लिक कर देना है और क्लिक करते ही गाइस I think हो जाएगा तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो congratulations मेरे को congratulate कर रहे हैं यह लोग और बता रहे हैं कि 15,000 जो है डिसबॉर्ट हो जाएंगे 10 second में आपके account में add हो जाएंगे तो यह से जो है आपका कट जाएगा आपका processing पी और कटने के बाद जो है एक लाग 2,631 रुपया आपके account नमबर इतने पे add हो जाएगा गाइस ऐसा यह बता रहा है तो यह हो जुगा है आप जो है नीचे यहाँ पर जो शो कर रहा है ना form जो है इसको आपको fill up नहीं करना है क्योंकि यह जो form है ना अगर आप चाहते हो कि एक insurance लो देखो यहाँ पर नीचे देख सकते हो आपको मैसेज दिखाता हूं लब इतने ही टाइम में यह जो है एड हो चुका है है मेरे account में तो इतना faster यह जो है account में एड हो चुका है गाइस तरह से जो है अगर आपको offer मिले offer ना मिले तो भी आप loan section में जाके आराम से इस तरह से apply कर सकते हो that's it guys that's it for the video अगर आप इसको mobile में कर रहे हो ना तो एक browser खोलो देखो यहां पर मैं Google खोला और यहां पर आपको सीधा hdfc bank bank net banking खोल लेना है और search करने के बाद पहले वाला option जो आएगा तो उसके बाद जो है ना आपको login बाला page खोल लेना है देखो continue to internet banking अब यहां पर गाईज आ चुका है यह रहा मतलब login पेज तो यह खुल चुका है तो यहां पर आपको ऊपर three dot वाला section है ना वहां पर आपको जाना पड़ेगा और यहां पर जाने के बाद जो है आपको desktop site जो है इनावल कर देना है तो अब desktop site इनावल हो चुका है अब इसको जो है login करोगे ना तो पूरा जैसे computer में खुलता है ना सेम बैसा ही खुलता है तो इस तरह से आप यहां पी वह सारा process जो है करके आप loan आराम से ले सकते हो that's it guys तो वीडियो जो अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर देना और इस वाले वीडियो को जो है आपको forward करने हैं आपने जितने भी दोस्त है उन सारे को जो है आपको follow मतलब शेयर कर देना है ताकि वो लोग भी जो है apply कर सके कुछ से apply कर सके लोन तो वीडियो में गाई